शिश्ष ने गोतम बुद्ध वगवान से पूछा था कि आपने तो भूत कुछ प्राप्त किया है, सब कुछ जाना है, थोड़ा हमें भी बतलाईए, तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है, उसरफ ऐसे ही है, जैसे प्रत्वी में से कोई एक कन को मैंने जान लि हो, यह अनन्त को, यह परमेश्वर को कोई नहीं जान पाया है, यह अनन्त है, अखंड है, अचेद है, अभीद है, अध्वैतम अच्छुतम अनादिम अनन्त रूपम, आध्यम पुरान पुरुसम नवयोवनम्च वेदे सु दुरलभम, आध्यम अत्म भागतो, गुविंदम अधी पुरुशम तमावं बजामी वेदे सु दुरलभम, उन्हें जानने के लिए चलोगे, तो कभी नहीं जान पाओगे सु दुरलभम, वेदे सु दुरलभम, आध्यम अत्म भागतो, लेन आत्म भागतो यानि जो भगवान के परम प्रेमी भकत हैं अर्जुन जैसे, उदव जैसे, प्रलाद महराज जैसे, ध्रुग महराज जैसे, अदुरलव, उनके लिए अदुरलव है, उनको भगवान को समझ पाना बड़ा सरल है, क्यों? प्रेम, आत्म भगत हो, क्योंकि वो प्रेम ही भगते हैं, प्रेम बड़ी चीज़ है, प्रेम से ही परमीशर को जाना जा सकता है, और कोई कारण नहीं है, कि शास्त्रों से ज्ञान से जानने की कौशिश करी, तो व्यर्थ हो जागा, भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है, प्रेम को ही भक्ती कहा है, भक्ती विलोच नेन, प्रेमान्यन चुरिता, भक्ती विलोच नेन, भक्ती भरे नेत्र होने चाहिए, भक्ती के चक्षु होने चाहिए, प्रेम के चक्षु, तब उनकी पहचान होती है, जल्दी से पहचान होती है, फिर उजर्रे जर्रे में नजर आते हैं, जर्रे जर्रे में है जांकी भगवान की, किसी आख वाले ने इसकी पह पूलों में उसी की गंद है, सुर्ये में उनीका प्रकाश है, जल स्रोतों में जल में स्वाद वोई है, अगनी के रूप वोई है, वायू के इस पर्ष वोई है, आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भवान ही है, ये वागवान के कलाएं हैं, विभूतिया हैं, वागवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद में हूँ, लिए कभी हम यह उठा के नहीं देखते हैं, जल सरोतों में गंगा में हूँ, आज वेग्यानी के इस नतीजे पर पहुँचें कि संसार के जितनी भी नदिया हैं, उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है, इसलिए उसका महत्व है, ये विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यानी साइन्टिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है, लेकिन हमारे शास्त्र अनादिकाल से कहते चले आ रहे हैं, कि गंगा भगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ, जो चर्णा मृत है, वो जल है, जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था, और भागीरत के प्रार्थना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है, उसका मैत तो है, साइन्टिस्ट तो इस चीज को नहीं पहचान सकेंगे, जान सकेंगे, लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है, उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी न दिया है, उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन, जीने की शक्ति गंगा के जल में है, इसलिए गंगा जल का बड़ा मेहत है, और जब आदमी शरीर त्यागता है, तो ग लिश्णों के चरनों से आई होई है, उसकी परमगती हो जाती है, अन्तमतास हो गता, भगवान की याद करते हुए शरीर छोड़िया है, तो धन्न हो जाता है उप्राणी, यम्यम वापी स्मरं भावं, त्यजत्यंते खलेवरं तम तमे वैती कौनते सदात अद्भाव होऊंगे अब ब्यास करेंगे जीवन भर, तभी भगवान की अंत समय में याद आती है, और अंत समय में याद बनी रही भगवान की, तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं, बैकुंठ के वासी बन सकते हैं, केवल कहने मातर से नहीं कि देने के लिए बोलते हैं ऐसे या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठ्थियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलाने दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम, हरी राम, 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 हरी, हरी, ये परम रह्ष्मई महा मंत्र भगवान को रिजाने का, इसके नामों का जिनोंने आस्वादन किया है, उनको ये प्रभाव मालूम है, ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बल्शाली मंत्र है, क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जिक कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एक दम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र, परम, शक्तिवान नाम चाहिए जा भावना को उज्वल करे हमारे और हमारे भावना उज्वल होगी तभी हम सुखी होगे यह कभी नहीं भूलना हम जितनी गंधी भावना के होगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटीज, काम, क्रोध, मद, मोह, मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहा इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रवे अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत विशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ज्ञान उपदेश किया है, सरदा के भी से में बतलाया, कि सरदा जो इर्दा में होती है, सरदा का उदे होता है, नाभी के इंदर से, इर्दा में आकर कि इसका प्फूल खिलता है, सरदा बलवती होती है, सरदा के बिना प्रेम उद्य नहीं होता पहले सरदा उद्य होती है सरदा में प्रेम रूपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान की परती या किसी की परती तो प्रेम कैसे उद्य होगा पिर सरदा कैसे उद्य हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरद्धा उद्ध होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बाँ बेटे को पुत्र को छोटे बच्चों को बार बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लिए बच्चा दो साल का तीन साल का चार साल का आठ साल का डवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों? क्योंकि वो बार बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्ध होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रति हमारे इर्दे में प्रेम जागरी तो हता है प्रेम जागरी तो हता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्तरों को कंसल्ट करते हैं ग्यान प्राप्त करते हैं, गुरुजी के चरणों में बैठते हैं, जिनको अनभव हो गया है, रिलाजिशन हो गया है, भगवान का आत्मा का साक्षातकार हो गया है, भगवत साक्षातकार हो गया है, ऐसे संतों के चरणों में जाके सर टेकते हैं, कि हमको भी कुछ ग्यान मि आत्मा ने किया जिन्होंने तत्तों से उस इश्वर को पैचाना जाना वो ग्ञान उपदेश करता है उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है गुरू के वाक्यों में फिर उन वाक्यों से प्रभू में सर्द्धा पैदा होती है परमेश्वर में सर्द्धा पैदा होती ह तवी तो भगवान स्री कृष्ण ने उपदेश किया तद्विधी प्रणी पातेन परिप्रशनेन सेवया उपदेख्षंती ती ज्यानम ज्यानिनस्त तत्वदर्शिना है अर्चुन तु मेरे किसी ऐसे भक्त की शरण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ज्यान उपदेश करेगा जिस ज्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है, सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई, अभी तो गुरु को भी गिर्धर गोपाल के भीतर ही देख रही है मीरा, क्योंकि गोपाल के भीतर ही सब हैं, सारे गुरु समाईते हैं, ब्रह्मा बिश्णु समाईते हैं, सारा बिश्व ब्रह्मान समाईते हैं, इसलिए तो बगवान के अंदर है तो गुरुजी भी बगवान के अंदर ही है बारनी मीरा कहती है कि मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पती सोही संतन धिंग बैठ बैठ लोक लाज खोई संतन के बीच में जाकर मेरा नाच ने लगी बगवान के गुणगान करने लगी तात मात भाई बंधू आपनों ना कोई मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरों ना कोई अस्वन जल सीच सीच अब तो चट पटाती है प्रभू से मिलने बहुत बियोगी नहीं बन गई भगवान के विरह में भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिरदय चट पटाने लगा तो छट पटाता है भगत मिलने को तो प्रेम के आंसु उमरते हैं मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हसता है कभी कि महा भाव में चला जाता है मीरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल अरी मा मेरा तो गिर्धर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरण में आये भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए इस शरण में आने का एक सीधा मार्ग है उन्हें कभी नहीं बिसारे बिसारे उठते बैठते सोते जागते नाते दोते खाते पीते चलते फिरते बच्चों को खिलाते कमाई करते कभी भगवान को नहीं बुलाईए बगवान आपके इर्दे में आपके प्रते एक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम है उनको क्या आप क्या विचार कर रहें आपके कर्मों के विचारों के साक्षी है पूरे विश्व के साक्षी भगवान है आत्मा के अंदर वो विशेष्टा है जो परमात्मा के अंदर है परमीश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बूंद में वोई गुण तत्व है जो सागर के अंदर है जैसे सागर सौल्टी है ऐसे यो बूंद भी सौल्टी है तरल है ऐसे ही हम बगवान के यह अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म हमारा और हमारी पेवर कॉंशियसनेस का भगवान से मिलता है एक दम लेन हम उस इस्तित्य पर नहीं है हम पेवरिटी को खोच चुके इसलिए आभी भगवान को भी पहचानते नहीं है और भगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सतोगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्ण आत्मा सतोगुण में जीती है अपनी अपनी जीवन को नहीं सत्रोगुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुंदर इसलोगों में इतीनों गुणों का वर्णन किया है अहार का चैप्टर रखा भगवान ने सत्रोग अध्या के प्रारव में आहार भगवान ने क्यों रखा क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पंची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े-बड़े सभी आहार के ही रूप है यह सारा हमारा शरीर यह आहार का ही स्वरूप है जो जो आहार हमने किया खाया पिया वो यह तो डवलप हुआ है चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहार मिला हो या भाराने पर इस्तन पान करके मिला हो या बड़े होने पर जैसा भी अन खाया हमने अन खाया, बेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई उसे से ये शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है वो पहला गुरू है समाज का, ये शरीर का बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे माँ उसको खिलाती पिलाती है बच्चा खाता है, पीता है और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है वैसा जड़ पकड़ लेता है कि ये भूजन अच्चा है मेरी माँ खिला दिये इसमें दोश क्या है? शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुन्दर गेहों की रोटिया है, बास्मती चावल है, खाखा के में शरीर खुश है परसन्नू, तो जो शुद्ध मा होती है, वो सतोगुणी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को भी करवाती है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो उस परिवार के शरीर सतोगुण में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुण प्रब कि रजोगुन नीचे दबा रहता है, तमोगुन और भी बिलकुल दब जाता है, सतोगुन दबा देता है, लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं, बच्चपन से ही कैकडे का सूप पिलाओ, गव के बच्चडे कटते हैं संसार में, उचलते हुए, खिलाओ, कंचडे बिच्चु खिलाओ, मक्की मच्चर खिलाओ, टूना मचली खिलाओ, सूर, तीतर, कबूतर खिलाओ, जैसे जैसे खिलाओ, खिलाएंगे बच्चे को.